नवस्कार दोस्तों मैं डोक्टर खारी आपका अपने चैनल में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज का हमारा टोपिक रहेगा होमियोपेथी क्या है इसकी खोज कैसे और किसने की होमियोपेथी के क्या फायदे होते हैं दोस्तों होमियोपेथी के खोज करता जर्मन डोक्टर हैनीमैन ने की थी डोक्टर हैनीमैन पहले एक अलोपेथिक सर्जन के रूप में प्रेक्टिस करते थे लेकिन उस समय पेशेंट के अलोपेथी से संतुष्ट ना देखकर डोक्टर हैनीमैन ने होमियोपेथी की खोज की इनके अनुसार होमेोपैती व्यक्ति के संपून शारिरिक और मानसिक स्वास्त को संतूलित कर बल देती है यह पैती शरीर की स्वयम ठीक कर लेने की शमता यानि इम्नियोटी को बढ़ाने में मदद करती है होमियो पैथी दो सब्दों से मिलकर बनी है पहला होमियो और दूसरा पैथी होमियो का मतलब है लाइक यानि समान पैथी सफरिंग से बना है इसका अर्थ है कि अगर किसी चीज के खाने से हमारे शरीर पर नेगेटिव इफेक्ट्स पढ़ते हैं तो वही चीज के कम खुराक में देने से रोगी ठीक हो जाता है दोस्तो इसको साधारन बाशा में समझा जाए तो प्याज के काटने से आखो और नाक पर जो लक्षन नजर आते हैं वैसे ही लक्षन अगर जुकाम में नजर आएं तो प्याज से बनी मेडिसीन से वो ठीक हो सकते है यह पैथी केवल रोगी के लक्षनों का इलाज ही नहीं करती बलकि रोगी के मानसिक और शरीरिक इस्तिती पर भी ध्यान देती है यानि एक ही मेडिसीन रोगी के पूरे शरीर को ठीक कर देती है होमियोपेथी दवाई प्राकर्तिक पदार्थों का उप्योग करके बनाई जाती है होमियोपेतिक फार्मोकोपिया के अनुसार प्राकर्तिक पदार्थ को अलकोहूल और पानी के निर्दारित अनुपात के साथ मिला कर दवाई बनाई जाती है दोस्तो आईए अब जानते हैं होमियोपेतिक दवाई के क्या फायदे होते है जैसा कि आप सभी को पता है कि होमियोपेती पुराने और असाध्या रोगों को ठीक करने के लिए विश्व परशिद है जो केस ऐलोपेती में ठीक नहीं हो पाते हैं उन्हें होमियोपेती शुरू से ही ठीक करने में शक्षम रही है जैसे कैंसर, BP, thyroid, diabetes, पुराने चर्म रोग होमियोपेती रोग को जड़ से ठीक करती है ना कि कुछ समय के लिए अराम देती है इसे सभी उम्र के लोग खा सकते हैं बच्चों और बुजर्गों में इसे बेजिजक दिया जाता है क्योंकि इसका कोई side effect नहीं होता है दोस्तो अगर आप किसी पुरानी बिमारी से पीडित है और आप इसका होमियोपेतिक इलाज चाहते हैं तो दिये गए वोटसअप नंबर पर मुझे संपरकर इलाज ले सकते हैं